पतना सीटी के गौरी चक्ताना छेतर के पतनपूरा इलाके में जमीनी विवात को लेकर दो गुटों की जड़प हुई जिसमें एक गुट ने दूसरे गुट पर गोली बारी शुरू कर दी वहीं गोली बारी की घटना से पूरे इलाके में संसनी फैल गई है इस गोली बारी में पास के मंदिर में सफाई कर रहा एक पेंटर को गोली लग गई जिससे वह गंबीर रूप से घायल हो गया है गोली पारी की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल यूवक को इलाज के लिए NMCH अस्पताल में भरती कराया और पूरे मामले की चानबिन में जुट गई है पिड़े जमीन मालिक ने बताया कि जमीन का बाउंडरी करा रहते उसी दोरान दूसरे पक्ष शवन दूबे ने बाउंडरी वाल पर रोक लगाया जिसके बाद विवात खड़ा हो गया और शवन दूबे ने अपने गुंडों के साथ मिलकर गोली बारी शुरू कर दी जिसे एक पेंटर युवक गंभीर रुप से घायल हो गया फिलहाल पुलिस ने पिडित के बयान पर मामला दर्ज कर आरोपियों को गिरफतार कर लिया है और साथ ही छापे मारी में जुट गई है क्या आप मामला किया था वहां पर खेत बारी की बारे में जमीनी भी वासिका पहले से हुआ वहां पर दोगट में अपया चैनल अपली अभे में जोंडोकर नोन को लगए है अंट शुरकს़ मज ऑना जलिए जाके रस्ता में भी मुआल विसू चोप करके रखाना हो देगा जे यहां सर्फीर खाना लेकर संपा चक आये संपा चक है जे रती करवा के फिर यहां ट्रांसफर कर दिए फिर वहां से आये यहां इलाई यह कहा का मामला है अन्यों पटन पूरा गोरी चक थाना चेटी गोरी अनिल कुमार की रिपोर्ट